देवभूमि उत्तराखंड भारत के उत्तरी राज्यों में से एक है, जो अपने विशाल हेम पर्वतों, धार्मिक तीर्थ स्थलों तथा अपने प्राकृतिक सौंदर्य की धरोहर के लिए पूरे देश में जाना जाता है। सन 2000 में स्थापित यह राज्य अपने अस्तित्व के 17 वर्षों के बाद भी केवल राजमार्गों से ही जुड़ा हुआ है। इसी क्रम में उत्तराखंड को नया आयाम देने के लिए तथा Chardham yatra को आसान बनाने के लिए सन 2013 में आई भीषण आपदा को देखते हुए हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सन 2014 में हमारे चार धामों को रेल मार्गों के द्वारा जोड़ने का महत्वपूर्ण निर्णय लिया था। Chardham railway project Jammu Kashmir में जम्मू बारामूला रेलवे लाइन के बाद इंडियन रेलवे का सबसे चैलेंजिंग प्रोजेक्ट है। ये रेलवे लाइन हिमालय के ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से होकर गुजरेगी। इस प्रोजेक्ट का आधे से ज्यादा हिस्सा टनल यानी सुरंग से होकर गुजरेगा। इसके साथ ही हाई फ्लड, लैंडस्लाइड और अर्थक्वेक प्रोन एरिया होने के कारण ये प्रोजेक्ट काफी चैलेंजिंग होने वाला है। Chardham railway लाइन की टोटल लेंथ 327 किलोमीटर है, जिसके फाइनल लोकेशन सर्वे का कार्य भी भारत सरकार द्वारा स्वीकृत किया गया। ये प्रोजेक्ट रेल विकास निगम लिमिटेड द्वारा शुरू कर दिया गया है। इस प्रोजेक्ट को आधुनिक तकनीक जैसे satellite imagery, digital elevation model, DGPS इत्यादि से पूर्ण किया जा रहा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में Chardham railway project के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी और साथ ही इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि इस प्रोजेक्ट में कितना काम हो गया है और कितना काम बाकी है और कब तक ये रेलवे लाइन बनकर कंप्लीट हो जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। इस मैप को जरा ध्यान से देखना दोस्तों, इसमें जो ग्रीन लाइन से दिखाया गया है जैसे रुड़की, देहरादून, ऋषिकेश, इन सभी शहरों तक वर्तमान में रेलवे की कनेक्टिविटी है। तो चार धाम को रेलवे से जोड़ने के लिए मेनली दो रेलवे लाइन होगी। पहली रेलवे लाइन देहरादून के पास दोईवाला से उत्तरकाशी होते हुए यमुनोत्री और गंगोत्री तक, और दूसरी रेलवे लाइन ऋषिकेश से रुद्रप्रयाग और साईकोट होते हुए केदारनाथ और बद्रीनाथ तक। यहाँ जो लाइन रेड और येलो कलर में दिखा रही है, यानी ऋषिकेश से कर्णप्रयाग तक, इस रेलवे लाइन की लेंथ 125 किलोमीटर है और इसे 16,216 crore रुपए के बजट से भारत सरकार के द्वारा मंजूरी दी गई है और वर्तमान में ये रेलवे लाइन अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन ऋषिकेश से स्टार्ट होगी। इस रेलवे लाइन के लिए ऋषिकेश में एक नया रेलवे स्टेशन बनाया गया है जिसका नाम है योग नगरी ऋषिकेश रेलवे स्टेशन। योग नगरी ऋषिकेश रेलवे स्टेशन पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया है और कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन से पहले ही इस स्टेशन पर रेलवे का ट्रायल हो गया था। यानी कि कोविड नाइन्टीन का असर खत्म होने के बाद जब इंडियन रेलवे पूरी तरह से ऑपरेशनल हो गई थी, तब योग नगरी ऋषिकेश तक ट्रेन का परिचालन स्टार्ट हो गया था और ये परिचालन 12 जनवरी 2021 से स्टार्ट हुआ था। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन का लगभग पिचासी परसेंट हिस्सा यानी लगभग 105 किलोमीटर का रूट टनल यानी सुरंग से होकर गुजरेगा। ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेलवे लाइन में टोटल 17 टनल बनाए जा रहे हैं, जिसमें देवप्रयाग और जनासू के बीच 14 किलोमीटर का एक सुरंग बन रहा है, जो इंडिया की सबसे लंबी सुरंग है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेलवे लाइन उत्तराखंड के पाँच जिलों से होकर गुजरेगी, जिसमें टोटल 12 रेलवे स्टेशन बनाए जा रहे हैं, जिनमें से कुछ मुख्य रेलवे स्टेशन है ऋषिकेश, देवप्रयाग, श्रीनगर, रुद्रप्रयाग और कर्णप्रयाग। इस रेलवे लाइन के कंप्लीट होने के बाद ऋषिकेश से कर्णप्रयाग जाने में केवल दो घंटे का समय लगेगा, जिसमें वर्तमान में सात घंटे से ज़्यादा का समय लगता है। चार धाम को रेलवे से जोड़ने के लिए टोटल 327 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन बनाई जा रही है, जिसमें पहला रेलवे लाइन डोईवाला से यमुनोत्री और गंगोत्री तक विस्तार किया जाएगा। वर्तमान में डोईवाला तक रेलवे कनेक्टिविटी है। डोईवाला से उत्तरकाशी तक पहले इस रूट को बढ़ाया जाएगा। उत्तरकाशी के बाद रेलवे लाइन दो हिस्सों में बटेगी। उत्तरकाशी से एक रेलवे लाइन जाएगी यमुनोत्री और दूसरी लाइन जाएगी गंगोत्री की ओर। डोईवाला से यमुनोत्री और गंगोत्री तक टोटल 11 रेलवे स्टेशन होंगे, जिसमें डोईवाला, संगतियावाला, खुर्द, सारंगधारवाला, अम्पाटा, मरोर, कंडीसोर, चिन्यालीसोर, डुंडा, अठाली जंक्शन, लदारी और मनेरी। और इस रेलवे लाइन की टोटल लेंथ होगी 131 किलोमीटर। दूसरी रेलवे लाइन कर्णप्रयाग से साईकोट और सोनप्रयाग होते हुए केदारनाथ तक रेलवे लाइन की लेंथ होगी 99 किलोमीटर और इसमें टोटल सात रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे, जिसमें गौरीकुंड के पास कर्णप्रयाग, सिवाई, सेकोट जंक्शन, बैराट, चोपता, मकुमठ और सोनप्रयाग। ये रेलवे लाइन सोनप्रयाग में एंड होगी। सोनप्रयाग से केदारनाथ की दूरी 19 किलोमीटर है, जिसमें 6 किलोमीटर का हिस्सा पक्का है, जबकि शेष 13 से 14 किलोमीटर एक पहाड़ी ट्रैक होगा, जिसे पैदल, पालकी या टट्टू की पीठ पर किया जाएगा। बद्रीनाथ के लिए साईकोट से जोशीमठ होते हुए बद्रीनाथ रेलवे लाइन की टोटल लेंथ होगी 75 किलोमीटर, जिसमें टोटल चार रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे, जिसमें साईकोट जंक्शन, त्रिपाक, तरटोली और जोशीमठ स्टेशन होंगे। ये रेलवे लाइन जोशीमठ में एंड होगी और जोशीमठ से बद्रीनाथ लगभग सैंतीस किलोमीटर दूर है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस प्रोजेक्ट के करंट और कंस्ट्रक्शन स्टेटस के बारे में और इस प्रोजेक्ट की डेडलाइन के बारे में। रेल विकास निगम लिमिटेड द्वारा इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया जा रहा है। वर्तमान में डोईवाला से यमुनोत्री और गंगोत्री तक रेलवे लाइन की फाइनल सर्वे कंप्लीट हो गई है। फाइनल सर्वे का काम लगभग 21 करोड़ के बजट से टर्की की कंपनी यूक्रेनी द्वारा एयरबोर्न इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टेक्निक से किया गया। दूसरी तरफ लगभग 22 करोड़ रुपए के बजट से कर्णप्रयाग से केदारनाथ और बद्रीनाथ का भी फाइनल सर्वे पूरा हो गया है और ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। वहीं दूसरी ओर ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेलवे लाइन भी अंडर कंस्ट्रक्शन है और पूरे प्रोजेक्ट में 60 परसेंट से ज़्यादा काम कंप्लीट हो चुका है। और ऋषिकेश से कर्णप्रयाग का स्टार्टिंग स्टेशन यानी योगनगरी ऋषिकेश रेलवे स्टेशन पूरी तरह से बनकर तैयार हो गया है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं इस प्रोजेक्ट में क्या-क्या चुनौतियां हैं। तो दोस्तों, यह रेलवे लाइन पहाड़ी इलाकों, बड़ी संख्या में सुरंगों और ऊंचे पुलों और बाढ़, भूस्खलन और भूकंप में भीषण ठंड के मौसम के कारण भारतीय रेलवे के लिए सबसे चुनौतीपूर्ण और चैलेंजिंग प्रोजेक्ट है। और हो सकता है चारधाम हाईवे प्रोजेक्ट की तरह इस प्रोजेक्ट में भी इन्वायरमेंटल इश्यूज एक बड़ा चैलेंज ना बन जाए। चैलेंजेस के साथ साथ इस प्रोजेक्ट के बहुत सारे बेनिफिट्स भी है। नंबर वन, चारधाम यात्रा आसान और सुगम हो जाएगी। दोस्तों, chardham railway project से चारधाम की यात्रा करने वाले श्रद्धालु एवं पर्यटक के लिए उत्तराखंड के पहाड़ी एरिया में जाना काफी आसान हो जाएगा। Number two, development in Uttarakhand. इस प्रोजेक्ट से उत्तराखंड के पहाड़ी एरिया में काफी डेवलपमेंट होगा, जिससे वहां के लोगों को काफी सुविधाएं मिलेगी और वहां आने जाने वाले पर्यटकों को भी काफी मुश्किलों से राहत मिलेगी। Number three, strategic importance. Chardham railway project की स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस भी है। इस प्रोजेक्ट से इंडिया चाइना के बॉर्डर एरिया तक रेलवे की कनेक्टिविटी हो जाएगी। Number four, save time. Chardham railway project से चारधाम की यात्रा करने वाले श्रद्धालु और पर्यटकों का काफी समय बचेगा और मुश्किलों से भरी ये यात्रा काफी सुगम और आसान हो जाएगी। कुल मिलाकर हमें ये उम्मीद है कि अगले कुछ वर्षों में chardham railway project और चारधाम हाईवे प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद चार धाम की यात्रा समेत उत्तराखंड में काफी डेवलपमेंट होगा। वैसे दोस्तों, चारधाम हाईवे प्रोजेक्ट पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, आप उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो आप किस प्रोजेक्ट पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.